आप सभी विद्यार्थियों का कृष्णा ग्वाल चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जो भी विद्यार्थी बीएड कर रहे हैं तो पाठ्य योजना बीएड में बनाया जाता है और पाठ्य योजना कैसे बनाते हैं उनको पता नहीं है, तो इस वीडियो को लास्ट तक लास्ट तक देखिए, आपको पता चल जाएगा कि बीएड में पाठ्य योजना कैसे बनाते हैं। तो पाठ्य योजना जो भी बीएड कर रहे होते हैं छात्र, तो जो भी बीएड कर रहे हैं छात्र उनको तो पाठ्य योजना बनाना पड़ता है और पढ़ाना पड़ता है। टीचिंग लगती है आपकी, आपके विद्यालय में मतलब विद्यालय से टीचिंग लगेगी, किसी दूसरे विद्यालय में भेजे जाते हैं तो वहाँ पर पढ़ाना पड़ता है। जो भी बीएड कर रहे हैं विद्यार्थी, जो भी प्रशिक्षु बीएड कर रहे हैं तो पढ़ाना पड़ता है उनको। तो उसमें पाठ्य योजना बनाना पड़ता है, फाइलें भी लिखनी पड़ती हैं तीन। तो कैसे बनाया जाता है उसी को आज देखेंगे, इसमें पाठ्य योजना <clears throat> कैसे बनाते हैं। तो पाठ्य योजना संख्या दो है आज का हमारा ये वीडियो में। तो अगर और भी वीडियो चाहिए, हिंदी से संबंधित पाठ्य योजना चाहिए तो इस इस चैनल पर देख लीजिए, इसमें हिंदी से संबंधित वीडियो मिल जाएंगे आप लोगों को। तो चलिए देखिए कैसे बनाते हैं पाठ्य योजना। तो पाठ्य योजना यहाँ लिखेंगे, जो भी पाठ्य योजना रहेगा एक दो तीन चार नंबर यहाँ डाल डालते जाएंगे। तो कई पाठ्य योजना बनाना पड़ता है, एक पाठ्य योजना से नहीं काम चलता है। और <clears throat> लास्ट दिन जब एग्जाम में रहते हैं तो वहाँ पे आपको एक पाठ्य योजना बनाना, एक पाठ्य योजना बनाएंगे, एक दूसरी फाइल में एक फाइल मिलेगी तो उसमें एक पाठ्य योजना या दो पाठ्य योजना बनाएंगे आप उसमें, और लास्ट दिन वही पढ़ाना पड़ेगा जो उसमें आप बनाए रहेंगे। तो इसके पहले जो पढ़ाते हैं और फाइल बनाना पड़ता है तो कैसे बनाते हैं उसको आज देखेंगे। तो जो मतलब आपकी टीचिंग जो लगेगी विद्यालय में, किसी दूसरे विद्यालय में जब टीचिंग कराने करने जाएंगे, आप पढ़ाने जाएंगे तो कैसे बनाते हैं ये पाठ्य योजना, उसको देख रहे हैं आज हम लोग। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले विद्यालय का नाम, विद्यालय के नाम में मतलब जिस विद्यालय में आपकी आपकी टीचिंग लगेगी उस विद्यालय का नाम यहाँ पे रहेगा। और यहाँ पे छात्राध्यापक का नाम, छात्राध्यापक का नाम या छात्राध्यापिका का नाम, यदि आप छात्र हैं तो छात्राध्यापक लिखेंगे, छात्राध्यापिका लिखेंगे जो छात्रा हैं उनको उनके लिए, ठीक है।
तो आगे चलते हैं। दिनांक लिखेंगे। दिनांक में मतलब जिस तारीख को आप पढ़ाने जाएंगे विद्यालय में, किसी विद्यालय में जब लगेगा तो जिस तारीख को आप पढ़ाने जाएंगे वो तारीख इसमें लिखेंगे। कक्षा मतलब किस क्लास के लिए बनाए हैं, बना रहे हैं, तो इसमें कक्षा लिखेंगे। जैसे कक्षा आठ है, हम कक्षा आठ के लिए बना रहे हैं तो आठ लिखेंगे यहाँ पे। विषय में सामाजिक विज्ञान है, उप विषय में नागरिक शास्त्र। कालांश, कालांश में वही लिखा जाता है, मतलब कालांश का मतलब होता है किस पीरियड, कौन सा पीरियड है जो जो पढ़ाने जाएंगे आप, कौन सा पीरियड है, पहला दूसरा तीसरा जो भी है उस उसको इसमें लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद अवधि, अवधि में अवधि का मतलब आपकी घंटी कितने समय की है, पैंतीस से चालीस मिनट की घंटी सामान्यतः होती है, तो हमारी तो चालीस मिनट की है, हम चालीस मिनट लिखे हैं, आपकी जितना हो जितनी हो आपकी आप आप भी लिख सकते हैं इसमें, तो कोई दिक्कत नहीं है। और प्रकरण हेडिंग डालेंगे। प्रकरण में मतलब टॉपिक, प्रकरण का मतलब होता है टॉपिक का, कौन सा टॉपिक आप पढ़ाने जा रहे हैं। तो देखिए आगे चलते हैं। तो प्रकरण है हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ। उद्देश्य हेडिंग डालेंगे। उद्देश्य हेडिंग डाल करके सामान्य उद्देश्य यहाँ लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे। तो इसमें पहला पॉइंट लिखेंगे छात्रों की मानसिक शक्तियों का विकास करना। दूसरा लिखेंगे छात्रों में आदर्श नागरिकता का विकास करना। तीसरा लिखेंगे छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना। चौथा लिखेंगे छात्रों को राजनीतिक एवं सामाजिक समस्याओं का ज्ञान कराना। पांचवा लिखेंगे छात्रों में प्रजा के प्रति दृष्टि दृढ़ विश्वास उत्पन्न करना, ठीक है। छात्रों में प्रजा के प्रति दृढ़ विश्वास उत्पन्न करना। आगे चलते हैं। हेडिंग डालेंगे विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग डाल करके इसमें लिखेंगे ज्ञानात्मक, फिर हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे, पहला लिखेंगे छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ को जान सकेंगे। दूसरा लिखेंगे छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना वर्ष जान सकेंगे। आगे चलते हैं। तीसरा, छात्र संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग को जान सकेंगे। फिर यहाँ पर बोधात्मक हेडिंग डालेंगे, इसमें लिखेंगे, पहला लिखेंगे छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्णन कर सकेंगे। दूसरा, छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य बता सकेंगे। तीसरा, छात्र विश्व स्तरीय युद्धों को बता सकेंगे। <clears throat> आगे चलते हैं।
अब हेडिंग डालेंगे प्रयोगात्मक और इसमें लिखेंगे पहला, छात्र संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों की सूची बना सकेंगे। दूसरा, छात्र संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यों को ढूंढ सकेंगे। तीसरा, छात्रों में विश्व बंधुत्व की भावना का विकास हो सके हो सकेगा। ठीक है, और सहायक सामग्री हेडिंग डालेंगे। इसमें सहायक सामग्री में वही रहता है, मतलब जो आप पढ़ाते समय जिस चीज़ का प्रयोग करेंगे उसी को सहायक सामग्री कहते हैं, उसी को इसमें लिखा जाता है। तो चलिए देखते हैं। <clears throat> सहायक सामग्री में लिखेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक को प्रदर्शित करता चार्ट। कहने का मतलब एक चार्ट रहेगा जिसमें प्रदर्शित करता हुआ चित्र रहेगा। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक को प्रदर्शित करता चार्ट रहेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। पूर्व ज्ञान हेडिंग डालेंगे। पूर्व ज्ञान हेडिंग डालकर इसमें लिखेंगे छात्रों को संयुक्त राष्ट्र संघ के संबंध में सामान्य जानकारी है। आगे चलते हैं। प्रस्तावना हेडिंग डालेंगे। अब प्रस्तावना हेडिंग डालकर लिखेंगे छात्राध्यापक क्रिया। अगर आप छात्रा हैं तो छात्राध्यापिका क्रिया लिखेंगे, छात्राध्यापक तब नहीं लिखेंगे। ठीक है, और इसमें लिखेंगे छात्र छात्रा क्रिया। तो आगे चलते हैं। देखिए, जब विश्व विश्व स्तर पर युद्ध होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो बच्चे जो बताएंगे, कहने का मतलब इसमें लिखेंगे विश्व युद्ध। दूसरा, अब तक कितने विश्व युद्ध, अब तक कितने विश्व युद्ध हुए हैं? तो यहाँ इसमें लिखेंगे दो। तीसरा है कौन कौन से, इसमें लिखेंगे प्रथम विश्व विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध। चौथा लिखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व स्तर पर शांति बनाए रखने के लिए किस संघ को बनाया गया है? ये हो जाएगा समस्यात्मक। ठीक है, समस्यात्मक प्रश्न है। आगे चलते हैं। उद्देश्य हेडिंग डालेंगे। उद्देश्य हेडिंग डालकर लिखेंगे उद्देश्य कथन में उद्देश्य कथन कथन हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे बच्चों आज हम लोग संयुक्त राष्ट्र संघ एवं उसके उद्देश्य का अध्ययन करेंगे, इतना इसमें लिखेंगे। तो प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालेंगे। अब प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालकर इसमें लिखेंगे, क्या लिखेंगे, चलिए आगे देखते हैं। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र छात्रा क्रिया, श्यामपट्ट कार्य। तो यहाँ छात्राध्यापक जो है, अगर लड़की कोई है, मतलब छात्रा कोई बीएड कर रही है तो इसमें छात्राध्यापिका लिखना है। ठीक है, आगे चलते हैं।
व्याख्या यहाँ लिख करके इसमें लिखेंगे, विश्व में छोटे बड़े कमजोर शक्तिशाली कई तरह के देश हैं। कभी कभी ये मित्रतापूर्ण संबंध रखते हैं, कभी कभी युद्ध हो जाता है तो विश्व युद्ध बन जाता है। और छात्र छात्रा क्रिया में लिखेंगे कि छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918, ठीक है। और ये सब लिख लेंगे, आप सभी देख कर भी उतार सकते हैं जिस तरह से इसमें है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वीडियो को रोक रोक करके आप सभी लिख सकते हैं, आराम से देख सकते हैं। आगे चलते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 1945, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, जर्मनी, जापान, इटली द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इस यहाँ हिरोशिमा तथा नागासाकी पर परमाणु बम गिराया गया, ठीक है। ये आप लोग आराम से रोक रोक करके वीडियो आराम से देख सकते हैं, लिख सकते हैं। बोध प्रश्न, बोध प्रश्न में लिखेंगे प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्ष चला, तो इसमें लिखेंगे चार वर्ष। दूसरा लिखेंगे पर, परमाणु बम किस युद्ध के दौरान गिराया गया, तो इसमें लिखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध। तीसरा है परमाणु बम कहाँ गिराया गया, तो यहाँ हिरोशिमा तथा ना, नागासाकी। तो आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, तो इसमें लिखेंगे विश्व स्तर पर शांति एवं सुरक्षा बनाए रखने के लिए विभिन्न राष्ट्रों ने सैन फ्रांसी सैन फ्रांसिस्को नामक नगर में एक संघ का निर्माण चौबीस अक्टूबर 1945 को किया, जिसे संयुक्त राष्ट्र संघ की संज्ञा दी गई। शुरू में इसके केवल इक्यावन सदस्य यानी देश थे। वर्ष 2011 तक एक सौ तिरानवे देश इसके सदस्य हो गए। दक्षिण सूडान एक सौ तिरानवे देश के रूप में शामिल है। तो इसमें लिखेंगे 24 अक्टूबर 1945 श्यामपट्ट कार्य, और यहाँ पर इक्यावन, और यहाँ पे दक्षिण सूडान उन्नीस सौ हाँ एक सौ तिरानवे देश, कहने का मतलब सदस्य। और आगे चलते हैं।
पुनरावृत्ति प्रश्न में लिख लेते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध का समय बताइए। दूसरा और दूसरा लिखेंगे प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्ष चला। तीसरा लिखेंगे परमाणु बम कहाँ गिराया गया। तो आगे चलते हैं। तो ये यहीं पर समाप्त हुआ। अगर इस तरह का और भी वीडियो आप लोगों को चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पाठ्य योजना संबंधित बहुत सारे वीडियो इस चैनल पर मिल जाएंगे आप लोगों को। तो हम मिलते हैं आप लोगों से फिर नए टॉपिक पर। तब तक तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।